वेरी गुड इवनिंग, नमस्कार, शुभ संध्या, स्वागत है आप सभी का टारगेट ऑन पर। मैं SANDEEP TIWARI एक बार फिर से आप सभी का स्वागत कर रहा हूं। इस समय BPSC TRE -3.0 RE-EXAM सही तरीके से चल रहा है और परीक्षा को लेकर के अभी तक बहुत ज़्यादा तो गलत खबरें नहीं आई हैं, लेकिन कुछ खबरें आज सुनाई पड़ी थी। उम्मीद रखते हैं, विश्वास रखते हैं कि पेपर अच्छे से हो जाए, पेपर सुचारू तरीके से हो जाए और आप अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर पाएँ अपने अच्छे तरीके से। और जितने लोगों ने पेपर दिया उनको आपके आगे आने, आने वाले भविष्य के लिए शुभकामनाएं। अभी से आप अच्छा कर रहे हैं, आपके रिस्पॉन्स अच्छे आ रहे हैं, ये देख करके बड़ा अच्छा जो है फील हो रहा है। आज नाइन टू टेन का पेपर हुआ है और उस पेपर में पूरा जो कंप्लीट जो सब्जेक्टिव पार्ट है, जिसमें सत्तर से लेकर के डेढ़ सौ क्वेश्चन अर्थात अस्सी प्रश्न जो है, उसका सोल्यूशन अभी आदरणीय तोमर सर आपको कंप्लीट आठ बजे से प्रोवाइड कर देंगे। मैं कॉमन पेपर जो था आपका जीएस वाला सेक्शन, उसमें जो आठ क्वेश्चन आए थे उन प्रश्नों की एनालिसिस कर दे रहा हूँ, उसका एक्सप्लेनेशन कर दे रहा हूँ। आप उनको अच्छे से देख लें, कंफर्म कर लें, क्योंकि ये जो कॉमन पेपर के क्वेश्चन होते हैं ये लगभग लगभग हर परीक्षा के लिए कनेक्ट करते हैं, अर्थात जिसका कल भी पेपर होगा उसके लिए भी एनालिसिस इंपॉर्टेंट होगी। तो आइए देर ना करते हुए आप प्रश्नों का मिलान कर लें, एनालिसिस देख लें, उसके अच्छे से कंफर्म कर लें, एक एक प्रश्न को ध्यान से आप लोग समझ लें। पहला प्रश्न देखिए, हमारे पास जो हमको रिकॉर्ड मिला था वो इंग्लिश मीडियम का पेपर मिला था किसी से, किसी के माध्यम से, तो मैं इसकी व्याख्या आपको कर देता हूँ, हिंदी में भी आपको समझ में आ जाएगा। एक प्रश्न मैं बहुत बार कराया हूँ, आपने देखा होगा कि जैसे एक player make seven complete revolutions of a circular path up to a complete race of तो बाईस सौ मीटर, जैसे एक सर्कुलर पाथ है, इस तरह से जो वृत्ताकार पाथ होता है, एक रेस, एक मतलब धावक है, एथलीट है आप कह सकते हैं, प्लेयर है जो यहाँ पर है, और यह क्या करता है, इसको रन करता है, मतलब इसको जो है कंप्लीट करता है, एक रोटेशन कंप्लीट करता है। इसने लिखा कि a player make seven complete revolutions, अर्थात वह सात चक्कर लगाता है of a circular path to complete a race, और पूरी लेंथ कितनी होती है रेस की, बाईस सौ मीटर कवर करने के लिए। ध्यान से देखिएगा, बाईस सौ मीटर कवर करने के लिए वह क्या करता है, सात चक्कर लगाता है। अब एक बात दिमाग में रख लीजिएगा कि जब भी कभी इस तरह से कंप्लीट एक चक्कर का कॉन्सेप्ट होता है, उस केस में अगर मान लो यह वृत्ताकार पाथ है तो निश्चित तौर पर इसकी अपनी एक रेडियस होगी, और रेडियस भी होगी, डायमीटर भी होगी, और साथ साथ सरकमफेरेंस होगा, अर्थात इस वृत्ताकार पाथ की परिधि भी होगी। अब हमारे पास सब कुछ है और टोटल जो डिस्टेंस कवर किया गया ए भी है। जैसे कभी-कभी इस पर प्रश्न ऐसे भी बनता है कि एक जैसे रास्ता होता है, एक साइकिल का पहिया या कार का पहिया कितने चक्कर लगाता है दिया रहता है, कुल कितने या किसी दूरी को तय करने में कितने चक्कर लगाएगा यह प्रश्न पूछा जाता है, उसी आधार यहाँ पर प्रश्न आपको दिया गया है। जो टोटल डिस्टेंस कवर हुई है बाईस सौ मीटर कवर हुई है, और इस पूरे बाईस सौ को कवर करने के लिए उसने कितने चक्कर लगाए हैं ये आपको डिसाइड करना है। यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग, कहा है कि सात चक्कर लगाया है। मैं आपको अभी से कंफर्म कर दूं कि किसी पहिए द्वारा एक चक्कर में जो तय की गई दूरी होती है वह वृत्त की वृत्ताकार सतह की परिधि के बराबर होती है। तो आप ये सोचो कि यहाँ पर दूरी तो कुल बाईस सौ मीटर कवर हुई है, लेकिन एक चक्कर में कितनी दूरी तय की है इसको आप डिसाइड कर लो। तो बाईस सौ बटा हम लोग क्या लिख सकते हैं, सात कर देते हैं, यह एक चक्कर में तय की गई दूरी है।
एक चक्कर में तय की गई दूरी है। अब एक चक्कर में तय की गई दूरी अगर इतनी है तो नियमता हमने पढ़ा कि एक चक्कर में तय की गई दूरी जो होती है, जो इतना लिख रहा हूं, यह वृत्ताकार पाथ या वृत्त का जो आकार है जिसको कवर किया जा रहा है उसकी परिधि के बराबर होती है। परिधि मतलब सरकमफेरेंस, जो कि सी होता है, जो कि टू पाई आर होता है। तो हम इसको प्रेजेंट करेंगे किससे बताइए, टू पाई आर से। तो अभी यहाँ पर हमको क्या पूछा था हमसे, इसने कहा था द रेडियस, रेडियस मतलब त्रिज्या की ही बात कर रहा है, आप द सर्कुलर पाथ, उस वृत्ताकार पाथ की त्रिज्या फाइंड करके दिखाओ। मतलब यह आर की वैल्यू पूछ रहा है, पाई का मान देखिए मेंशन किया बाईस बटा सात होता है, two into twenty two upon seven into R कर दें, और सामने देखिए वो लिखा भी है, मैं फिर से लिख देता हूँ, बाईस सौ बटे सात है, सात सात से खत्म होगा, बाईस इसको देखिए सौ बार ले जाएगा, और दो से जब इसको डिवाइड करेंगे तो पचास आएगा, मतलब पचास मीटर यहाँ पर रेडियस हो जाएगी उस वृत्ताकार पाथ की, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया है। अगर आपने सी ऑप्शन लगाया था तो इस प्रश्न का करेक्ट सोल्यूशन था। अलग अलग सेट में देखिए आपको ऑप्शंस अलग अलग वरीयता दिख रही होगी, डिफरेंसेस दिख रहे होंगे, अच्छी बात है पेपर को सिक्योर करने के लिए। फिलहाल आप अपने उत्तर का मिलान कर लें, पचास metre right solution C option जो आ रहा है यही सही उत्तर होगा। मैं बढ़ता हूं दूसरे प्रश्न पर। लिखा the capacity of a cylindrical tank. एक हमारे पास लंबवृत्तीय बेलन, या ऐसे कहें कि हमारे पास बेलनाकार एक टैंक है जो इस प्रकार से शेप होता है, आप सब लोग जानते हैं, इसको बहुत बार हमने थ्री डी फिगर में आपको एक्सप्लेन किया है। ये देखिए सिलेंडर, सिलेंड्रिकल टैंक है, इसकी अपनी रेडियस है, निश्चित तौर पर सबको पता है, और इसकी डेप्थ है, गहराई है, करेक्ट है। इसकी जो कैपेसिटी मतलब होता है इसका वॉल्यूम, अर्थात इसका जो आयतन हम लोग को दिया है वो आयतन कितना दिया, अट्ठारह सौ अड़तालीस मीटर क्यूब दिया है। एंड द डायमीटर आप सबको पता है कि डबल ऑफ रेडियस होता है, टू इंटू आर होता है, of its base is the fourteen metre. अगर हमको डायमीटर जो टू आर है दैट इज डी, अगर डी का मान हम लोग को फोर्टीन दिया है तो निश्चित तौर पर आर अपना क्या होगा, हाफ ऑफ डायमीटर होगा, मतलब सात मीटर होगा। द डेप्थ मतलब डी की वैल्यू पूछ रहा है ऑफ द टैंक, पाई का मान उसी तरह से यहाँ पर भी बाईस बटा सात ही यूज करना है। हम सबको पता है कि कैपेसिटी अर्थात वॉल्यूम जो होता है वो पाई आर स्क्वायर एच होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। अब आपको वी की जगह क्या पुट करना है, अट्ठारह सौ अड़तालीस पुट करना है, पाई की जगह बाईस बटे सात पुट करना है, आर की जगह आपको आर की जगह सात का वर्ग मतलब सात गुणे सात यूज करना है, गुणे एच मतलब डी, डी कर दें एच कर दें, एक ही बात हो गई। एक सात एक सात से कैंसिल हुआ, और इसको देखिए ग्यारह दूना बाईस होता है, ग्यारह के ग्यारह सात जीरो ग्यारह छह के छाछठ ग्यारह अट्ठे अट्ठासी होता है, सात दूना चौदह होगा, इसको कैंसिल करेगा चौदह एक के चौदह, चौदह दूना अट्ठाईस, बारह मीटर इसकी डेप्थ होगी, अर्थात जो गहराई है उसकी वो बारह मीटर की होगी। ऑप्शन नंबर अगर आप बी देख रहे हैं तो इट्स राइट सोल्यूशन। दोनों प्रश्न अभी तक के आपको देखा जाए तो ज्योमेट्री और मेंसुरेशन जो एडवांस maths होती है उसके अंतर्गत दिया हुआ था। आप नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ेंगे तो और क्लियर होगा। देखिए परसेंटेज का और नंबर सिस्टम से रिलेट करता हुआ प्रश्न है।
One upon eighth of the number is the thirty. किसी संख्या का एक बटे आठवां भाग तीस है, उसका बासठ परसेंट पूछा है। नियमतः अगर सोचा जाए तो एक बटे आठ को हम लोग बहुत बार जानते हैं कि यह बारह परसेंट होता है, सॉरी बारह दशमलव पाँच परसेंट होता है, करेक्ट है। अगर आप इस आधार पे, जैसे जिसको जानकारी है अच्छी बात है, बहुत सारे लोगों को जानकारी होगी, साढ़े बारह परसेंट को जब हमने फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया है तो एक बटे आठ ही होता है। अब अगर साढ़े बारह परसेंट का मान हमको दिया है, हमसे बासठ परसेंट की वैल्यू पूछ रहा है, तो हम बता तो सकते हैं, लेकिन चलो मान लो अगर आपको यह नहीं क्लियर है कि इसका साढ़े बारह होता है, या फिर आप सोचो कि क्यों ही हम परसेंटेज में कन्वर्ट करें, तो निश्चित तौर पर अगर एक बटे आठ का मान आपको तीस दिया है तो वह संख्या जो एक होगी वह दो सौ चालीस हो जाएगी। तीन अठे चौबीस होता है और तीस गुणे आठ कर दे दो सौ चालीस हो गई, वह संख्या हो गई। अब आपको इसका बासठ परसेंट निकालना है तो दो सौ चालीस गुणे बासठ बटे सौ कर दीजिए। बासठ बटे सौ कर दिया, देखिए क्या क्या चीजें जनरेट हो गई। एक जीरो खत्म हो गया, ठीक है, दो पंचे दस होता है, दो बारह बार चौबीस होता है, बारह दूना चौबीस होता है, बारह छंगे, बारह छंगे बहत्तर, बहत्तर दो कितना होता है, चौहत्तर होता है, बटे पांच कर दे, पांच एक के पांच, दो चार हुआ, पांच चौके बीस, चार चार पांच अठे चालीस, पांच अठे चालीस, एक सौ अड़तालीस दशमलव आठ यहाँ पर क्या होगी, उस संख्या का बासठ परसेंट हो जाएगा, जो कि आप लोगों को ऑप्शन नंबर कहाँ पर दिया, देखो सी में दिया है। तो सी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट सोल्यूशन है, एक सौ अड़तालीस दशमलव आठ, one forty eight point eight the right solution अगर आपने लगाया तो it is the right solution for the given question. Next question पर आइए, देखिए क्या लिखा है। The salary of an officer, एक अधिकारी है जिसकी सैलरी 25% तक बढ़ाई जाती है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया परसेंटेज का कंपैरिजन बेस्ड क्वेश्चन है। By what percentage should the new salary be decrease, जो नई सैलरी है उसकी कितने परसेंट कम कर दी जाए कि रिस्टोर द ओरिजिनल सैलरी, फिर से वह अपनी वास्तविक सैलरी में आ जाए। जैसे कभी कोई वस्तु है जिसके दाम को कुछ परसेंटेज बढ़ाया गया, अब आपसे कहा गया भाई देखो बढ़ तो गया है, एक काम करो गलती से बढ़ा है, जैसे मान लो किसी सैलरी बढ़ी, एचआर ने बढ़ाया, तो अब बाद में जब मालिक को पता चला तो उसने कहा देखो ये गलत बात है, पच्चीस परसेंट इसको बढ़ाओ मत, इसकी सैलरी को फिर से कम कर दो। तो पूछोगे कि भैया कितना कम कर दो, आप पूछोगे, कहेंगे वहां तक कर दो जहां पे था वो। तो जैसे आपके मन में अगर ये आ रहा हो कि अगर हम पच्चीस परसेंट बढ़ाए हैं फिर से ओरिजिनल पाने के लिए हम पच्चीस ही परसेंट कम कर दें, तो ये आपका तुरंत गलत हो जाएगा और बहुत लोग इस पर गए होंगे, श्योर है। तो यहाँ पर इस तरह की जब भी कंडीशंस होती है तो आपको दो चीजें देखनी है, मतलब प्रश्न तो आप समझ गए होंगे कि एक ऑफिसर की सैलरी को पच्चीस परसेंट तक बढ़ाया गया, अब उसकी सैलरी को कितने परसेंट रिड्यूस कर दिया जाए, डिक्रीज कर दिया जाए, जिससे कि वह अपनी ओरिजिनल सैलरी को अचीव कर सके। तो यहाँ पर दो बातें समझिएगा, एक वृद्धि रखिएगा और फिर से यहाँ कमी रखिएगा। आपको यहाँ पर दिख रहा है कि पच्चीस परसेंट सैलरी उसकी बढ़ी है, जो कि आपको भिन्न अगर कन्वर्ट करोगे तो एक बटे चार होता है, पच्चीस बटे सौ कर दीजिए तो आप ये समझ जाओ कि पच्चीस परसेंट की वृद्धि है, करेक्ट है, जिसको आप एक बटे चार लिख सकते हो। अब आपसे पूछा गया कितना कम कर दें जिससे कि फिर से ओरिजिनल सैलरी पर पहुंच जाए, तो आप देखो एक ले जाओ जो वृद्धि है, गुणे सौ करें बटे यह वृद्धि है ना, तो चार में एक जोड़ करके आप पांच बना दो, इससे भाग करेंगे तो बीस परसेंट की कमी करनी होगी, ठीक है। बीस परसेंट की कमी कर दोगे उसमें से, क्योंकि मान बढ़ जाएगा ना, तो इसलिए परसेंटेज वैल्यू भी उसकी इंक्रीज कर जाएगी।
अब जो बढ़कर आया मान उसमें अगर हम 20% का रिड्यूस करेंगे तो ओरिजिनल सैलरी को अचीव कर लेगा। इसको ऐसे भी समझ सकते थे, ये ओरिजिनल सैलरी है, न्यू सैलरी है, करेक्ट है। हमने कहा इसकी ओरिजिनल सैलरी अगर 100 थी तो उसमें हम 25% बढ़ाए थे तो 125 हो गया। अब 125 से कितना घटा दे कि 100 हो गया, किसका कितना घटा दे तो आपको लगेगा 25 घटा दे, लेकिन किससे घटा दे, 125 से। तो अगर इसका परसेंटेज बनाएंगे तो 25 गुणे सौ बटे एक सौ पच्चीस करेंगे, 125 25 से घटेगा 5 बार, 5 से इसको डिवाइड कर दे, 20% की कमी हो जाएगी, जो ऑप्शन नंबर सी में है, राइट सोल्यूशन आपके सामने है। करेक्ट हो गई बातें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। एक क्वेश्चन देखिए थोड़ा सा ठीक ठाक था, कुछ लोग कंफ्यूज हुए होंगे उसमें, लेकिन बातें समझेंगे तो क्लियर हो। बाय व्हाट नंबर शुड, क्या नंबर कह रहा कि by what number should minus two by three की power minus three be divided, कह रहा है इस नंबर को क्या भाग करेगा कि द क्वोशेंट मतलब भागफल इतना हो जाए। जैसे हमारे पास अगर 15 है, मैं कह रहा हूँ यार इसको किससे भाग करूं कि 5 आ जाए, तो आप कहोगे सर 5 ही से भाग करके देख लो तो पता चल जाएगा, मतलब 3 से भाग करूंगा तो 5 हो जाएगा। इसलिए आपको जैसे इसने कहा कि इस नंबर को मैं किससे भाग करूं कि भागफल इतना हो जाए, तो नियमता उस नंबर को पता करने के लिए जो वैल्यू दिया है माइनस टू बाई थ्री की पावर जो माइनस थ्री है, इसको भाग करना होगा चार बटे नौ की पावर माइनस दो से। दो बातें दिमाग में रखिएगा। सबसे पहली चीज तो हम जैसे एक रूल सब लोग जानते हैं कि ए की पावर अगर माइनस एम है तो एक बटा ए की पावर पॉजिटिव एम होगा। तो पहला उद्देश्य ये है कि आप पावर को नेगेटिव से पॉजिटिव बनाओ। इसके लिए बेस का रेसिप्रोकल करना होगा, जो दो बटे तीन है इसको माइनस तीन बटे दो करना होगा, ठीक है। पावर जो माइनस तीन है तो आपका प्लस तीन हो जाएगा। नीचे चले जाइए तो ये भी आपका चेंज होगा, नाइन अपान फोर होगा कि पावर यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब आप देखो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं माइनस तीन की पावर तीन है डिवाइड बाई दो की पावर तीन है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि अगर ऐसे लिखा है ए बटा बी की पावर एन है तो आप इसको लिख सकते हो ए की power n divide by B की पावर एन, ऐसे लिखा जा सकता है, सब जानते हैं आप लोग। अब आप देखो उसी आधार पर अगर हम फिर से लिखेंगे, मैंने क्या लिखा, माइनस दो तीन की पावर तीन डिवाइड बाई दो की पावर तीन, उल्टा, इसका उल्टा करके ही तो मल्टीप्लाई करेंगे, अर्थात चार की पावर दो होगा, चार की पावर दो ऊपर जाएगा और नौ की पावर दो नीचे आएगा, करेक्ट है। थोड़ा सा एक स्टेप और अच्छा कर लीजिए, यह माइनस तीन की पावर तीन है, ठीक है, माइनस तीन की पावर तीन है, यह दो की पावर तीन है, गुणे कर दीजिए, जो चार है इसको दो की पावर दो लिख सकते हो कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं, अर्थात यह दो की पावर चार होगा। नौ को तीन की पावर दो लिख सकते हैं तो तीन की पावर भी चार हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, अब आपको जैसे ऊपर नीचे जो कैंसिल होता दिख रहा है, क्योंकि हम सब ने पढ़ा है कि ए की पावर एम है, ए की पावर एन है, तो ए की पावर एम माइनस एन होगा या एक बटे ए की पावर एन माइनस एम होगा, जो जैसी रिक्वायरमेंट हो उसे पूरा करिए। यहाँ पर तीन है, यहाँ पर चार है, इसको काटेगा तो यहाँ पर केवल दो बचेगा।
ऐसे यहाँ पर माइनस तीन गुणे माइनस तीन गुणे माइनस तीन, तीन बार है, और यहाँ पर प्लस तीन गुणे प्लस तीन गुणे प्लस तीन गुणे चार बार लिखा हुआ है। तो निश्चित तौर पर इसके जो तीन टर्म हैं उसको खत्म करेंगे, वैल्यू तो नेगेटिव ही रह जाएगी। और ऐसे भी ध्यान दीजिएगा, कभी अगर ऐसे रहे माइनस ए की पावर अगर एन है और एन अगर विषम है, तो इसका मतलब निश्चित तौर पर जो वैल्यू आएगी आप पहले इसको ऐसे कर दीजिए जो भी आपका है और उसके सामने माइनस लगा दीजिए। तो निश्चित तौर पर माइनस चाहे बाहर निकाल दो, माइनस चाहे तो आपके दिमाग में चल रहा हो तो बाहर निकाल दें, तो तीन की पावर केवल तीन बचेगा, यह भी काट करके इसको केवल तीन बचा देगा, तो एक माइनस रह गया, माइनस दो बटे तीन हो गया। इस प्रश्न का सही उत्तर माइनस दो बटे तीन है जो ऑप्शन नंबर बी में दिया है। बहुत डाउट होगा कि लोग ए के ए पर जाएंगे, बी सी पर भी जा सकते हैं। तो राइट सोल्यूशन इसका आपने अगर बी लगाया है, माइनस दो बटे तीन है, तो एकदम परफेक्ट है, राइट सोल्यूशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलिएगा। लिखा है देखिए सिंपल, ये तो बहुत बार पूछा जाता है और आप सबको पता भी होगा। X plus one upon x की वैल्यू फाइव दिया है, x की power four plus one upon x की पावर फोर पूछा गया है। हमेशा आप लोग इसको पढ़ें। अगर ऐसे कभी लिखा है x plus one upon x is equal to a लिखा है, मैं कह दूं दोनों पक्षों का वर्ग करें, या मैं कह दूं कि आप मुझे बताओ x square plus one upon x square का मान क्या होगा। दोनों पक्षों का वर्ग किया जाता है, x square plus one upon x square plus two होगा is equal to a square. मतलब आप समझ गए होंगे कि x square plus one upon x square करेंगे तो ए स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा। इसका मतलब है कि जो वैल्यू यहाँ पर है आप लिख दो पांच का वर्ग माइनस दो, तो ये किसका मान होगा पता है, x square plus one upon x square का होगा। मतलब आप लिख सकते हो x square plus one upon x square is equal to पच्चीस में से दो निकलेगा तो तेईस हो जाएगा। अब आपको इसको फिर क्या लिखना है, x की power four plus one upon x की पावर फोर, सेम वही कॉन्सेप्ट है, मतलब फिर से इसके दोनों पक्षों का वर्ग होगा। तो यहाँ पर भी तेईस का वर्ग कर दें पांच सौ उनतीस होगा, और पांच सौ उनतीस में से दो निकाल दे तो पांच सौ सत्ताईस होगा। अगर आपने पांच सौ सत्ताईस लगाया है बी ऑप्शन तो एकदम परफेक्ट सोल्यूशन है, बी ऑप्शन इसका राइट सोल्यूशन हो जाएगा। अगर आपने किया है तो एकदम सही है। आप एकदम सोचो, अगर जैसे मान लो कुछ नहीं आता हो तो आप कैसे कर लेते, आप एक बार दोनों पक्षों का वर्ग करते, जो आता उससे केवल x square plus one upon x square का मान निकालते, फिर से दोनों पक्षों का वर्ग करते तो जो आप चाहते थे वो अचीव हो जाता। तो आशा करता हूँ बहुत लोगों का सही होगा, ये नंबर आपने देखा होगा और बहुत सारे लोगों ने इसका सही किया भी होगा। यही सोल्यूशन, यही तरीका इसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ये आपके कॉइन्स पर आधारित क्वेश्चन है। एक बैग है, थैला है, जिसमें पांच रुपए, दो रुपए और एक रुपए के सिक्के हैं और किस रेशियो में है, दो तीन चार, उनकी संख्या का अनुपात दिया है। उसने कहा एक थैला है जिसमें पांच रुपए, दो रुपए, एक रुपए के सिक्के दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में है। टोटल वैल्यू अगर हम उन सभी सिक्कों का मूल्य मतलब धन पूछें तो कितना धन है, दो हजार रुपए। How many coins of two rupees are there in the bag, दो रुपए के उस थैले में कितने सिक्के हैं। जैसे अगर हम कह दें कि हमारे पास एक रुपए के जितने सिक्के होते हैं उतना ही उसका मूल्य होता है, लेकिन दो रुपए के जितने सिक्के होंगे डबल उसका मूल्य होगा, पांच रुपए के जितने सिक्के होंगे पांच गुना उसका मूल्य होगा। सेम वही कॉन्सेप्ट देखिए, यहाँ पर हमसे कहा पांच रुपए के सिक्के हैं, दो रुपए के सिक्के हैं और एक रुपए के सिक्के हैं, कंफर्म करिएगा, और इनकी संख्या का अनुपात हम लोग को दिया है और कुल संख्या नहीं पता है, मूल्य पता है। तो संख्या का अनुपात दो है, तीन है और चार है।
अब हमको संख्या का अनुपात अगर दिया है और हमको मूल्य टोटल दिया है, तो हम उस मूल्य तक पहुंचने के लिए पहले इस संख्या को मूल्य में कन्वर्ट करेंगे। मूल्य में कन्वर्ट करने का मतलब यह है कि आपको जितनी उसकी टाइप है, मतलब जिस प्रकार का सिक्का और जितना है, गुणा करिए। जैसे मैं कह दूं कि पांच रुपए के दो सिक्के हैं तो क्या मूल्य हुआ दस, दो रुपए के तीन सिक्के हैं तो क्या मूल्य हुआ छह, एक रुपए के चार सिक्के हैं तो क्या मूल्य हुआ, ये उनकी संख्या का अनुपात नहीं मूल्यों का अनुपात हो जाएगा, मूल्य का अनुपात। अब हमारे पास ये मूल्यों का अनुपात है और यही टोटल मूल्य है। अनुपाती पदों को जोड़ दें। कभी भी जैसे जिस टर्म में रेशियो है अगर उसका कोई मान हमको दिया तो हम कंपेयर करके वैल्यू डिसाइड कर सकते हैं। दस छह सोलह चार बीस कर दें, बीस बराबर दो हजार अर्थात एक बराबर सौ होगा, ठीक है। और हमको दो रुपए के सिक्के को टारगेट करना है कि दो रुपए के सिक्के के रूप में हमारे पास कितने सिक्के हैं। पहले मूल्य निकालो कितना मूल्य है, छह है ना यहाँ पर जो कनेक्ट कर रहा है, छह बराबर छह सौ, मतलब ये सोच लीजिए कि मेरे पास छह सौ रुपए हैं, दो दो रुपए के सिक्के के रूप में कितने सिक्के हैं छह सौ, सॉरी सिक्के नहीं कितने रुपए हैं छह सौ। तो छह सौ रुपए बनाने के लिए आपको कितने सिक्कों की आवश्यकता होगी। जैसे अगर दस रुपया बनाना है दो दो में तो कितने सिक्कों की आवश्यकता होगी, पांच दो पंचे दस। सौ बनाना है तो कितना बताएं, पचास सिक्के, क्योंकि दो गुणे पचास होता है सौ। उसी प्रकार से अगर छह सौ रुपए बनाना है और हमें दो रुपए के सिक्कों का सहारा लेना है तो आप इसको सीधा सीधा दो से भाग कर दें। दो से भाग करेंगे कितने सिक्के लगेंगे बताएं, तीन सौ सिक्के। तीन सौ सिक्के आप मुझे दे दो, हम छह सौ रुपए बना देंगे। तो इसमें कोई है नहीं ऑप्शन, ई ऑप्शन इसका राइट सोल्यूशन होगा, नन ऑफ these होगा, कोई ऑप्शन इसमें नहीं है क्योंकि तीन सौ सिक्के ही छह सौ रुपए बना देंगे, ठीक है। इस प्रश्न का जो थैले वाला था, सिक्के वाला था, उसका सही उत्तर ई ऑप्शन होगा, नन ऑफ the above होगा, कोई इसमें सही सोल्यूशन नहीं है। अगले प्रश्न पर आ जाइए। अगला क्वेश्चन है एन इंटीरियर एंगल, जैसे हमारे पास कोई पॉलीगन है उसका आंतरिक कोण, आप रेगुलर पॉलीगन, वो भी समबाहुभुज की बात कर रहा है। समबाहुभुज मतलब जैसे समबाहु त्रिभुज है, वर्ग है, ये सब क्या होते हैं समबाहुभुज, जिसमें भुजाएं और कोण सभी बराबर होते हैं। कह रहा है interior angle of regular polygon exceeds मतलब ज्यादा है, क्या है ज्यादा है, किससे ज्यादा है, इट्स एक्सटीरियर एंगल, उसके बहिष्कोण से बाई एक सौ आठ। जैसे कहा गया है कि अगर आंतरिक कोण है, आंतरिक कोण, और आप सबको पता है कि सारे आंतरिक कोण समान, जैसे समबाहु त्रिभुज है तो सारे आंतरिक कोण साठ डिग्री के होते हैं, वर्ग है सारे आंतरिक कोण नब्बे डिग्री के होते हैं, तो आंतरिक कोण सभी समान होंगे यन, और बाह्य कोण भी सभी समान होंगे, बाह्य कोण भी सभी समान होंगे। तो बाह्य कोण, जिसने कहा कि जो आंतरिक कोण है बाह्य कोण से एक सौ आठ डिग्री ज्यादा है, अगर बाह्य कोण यन है तो आंतरिक कोण आपका निश्चित तौर पर क्या हो जाएगा, एन प्लस हंड्रेड एंड एट होगा, एन प्लस हंड्रेड एंड एट होगा। आपको यहां से भुजाओं की संख्या पता चल, जैसे यहां पर एक प्रकार से इसका कोण है, बाह्य कोण हमने कितना माना एन, बाह्य कोण एन है, आंतरिक कोण क्या हो जाएगा एन प्लस हंड्रेड एंड एट। यहां से अगर एन का मान हम निकाल लें तो हमको पता चल जाएगा कि बाह्य कोण हमारा है कितना। और एक रूल और मैं बता दूं कि आंतरिक और बाह्य कोणों का जो योग होता है वह हमेशा एक सौ अस्सी डिग्री होता है। एक सौ अस्सी डिग्री, बहुत रूल बहुत तरीके से और भी सोच सकते हैं लोग, बट कंफ्यूज होंगे। जोड़िए इसको, कितना हुआ two n plus hundred and eight is equal to one eighty कर दिया।
180 कर दिया, और two N is equal to घटाएंगे तो बहत्तर होगा, एन इज इक्वल टू छत्तीस हो गया, करेक्ट है। मतलब एन मतलब ये बहिष्कोण है, बाह्य कोण है, याद रखिएगा ये बाह्य कोण आपका कितना दिया है, छत्तीस डिग्री। और मैं आपको बता दूं कि किसी बहुभुज के सभी बाह्य कोणों का योग तीन सौ साठ डिग्री होता है। किसी भी बहुभुज, आंतरिक कोण तो अलग अलग होते हैं, लेकिन जो बहिष्कोणों का योग होता है हमेशा तीन सौ साठ होता है। अब अगर योग किसका, बाह्य कोणों का, ध्यान से देखिएगा, बाह्य कोणों का अगर योग तीन सौ साठ है, कितना है, तीन सौ साठ डिग्री है, और प्रत्येक बाह्य कोण आपके छत्तीस डिग्री है, तो नंबर आप भुजाएं निकालना है तो एन बराबर टोटल सम जो तीन सौ साठ है डिवाइड बाई छत्तीस कर दें, दस आ जाएगा, अर्थात भुजाओं की संख्या कितनी हो गई, दस। तो आप इसको वेरीफाई भी कर सकते थे, क्योंकि बाह्य कोणों को तो डायरेक्ट, जैसे हमारे पास देखो तीन सौ साठ को दस से भाग कर दे, छत्तीस उसका बाह्य कोण हुआ, छत्तीस में एक सौ आठ जोड़ देंगे तो एक सौ चौवालीस आ जाएगा, उसका आंतरिक कोण हो जाएगा। तो आंतरिक कोण क्या दस भुजाओं का रूल होता है, N minus two into ninety कर दें तो उससे भी कंफर्म हो सकता है, लेकिन ये बहुत बढ़िया तरीका था, इससे आप डिसाइड कर सकते हैं। इस प्रश्न का राइट सोल्यूशन दस ही होगा, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया है, एकदम परफेक्ट है। आशा करता हूं आप सबने सही भी किया होगा। अब ये हमारा कंप्लीट हो गया है। मैं आपको कहूंगा कि इसका सोल्यूशन और पीडीएफ आप इस टेलीग्राम ग्रुप से अगर जुड़े रहेंगे और भी कनेक्टिविटी के लिए maths से रिलेटेड, तो आपको यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा। तो कंप्लीट मैंने हल करा दिया है, आप चेक कर लीजिएगा। अगर किसी तरह का कोई डाउट कंफ्यूजन होगा तो आप हमें कमेंट करिएगा। अभी के लिए मेरी तरफ से इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।